Hello friends, welcome back to my channel Friends, मात्र 15 दिन अगर आप इस नुस्खे का यूज अपने बालों में कर लेंगे तो यकीन मानिए आपके बालों की हेर ग्रोथ इतनी तेजी से वड़ेगी आपके बाल इतनी तेजी से ग्रोथ करेंगे कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा तो guys आपका जादा टाइम ना ली तो जलिए शुरू करते हैं जल्दी से आज के इस नुस्खे को लेकिन guys अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्स्क्राइब नहीं किया है या फिर चैनल पर नहीं है तो guys जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कीजे और बाजू के बैल आइकन को भी ओन कीजेगा ताकि आपको मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें तो गाइस इस नुश्के को बनाने के लिए सबसे पहले आपको लेना है रिठा पाउडर का आपको फ्रेंड्स इसमें मात्र एक चमची रिठा पाउडर एड़ करना होगा और अगर आप बोईस हैं तो फ्रेंड्स आपके बालों के लिए मात्र आदा चमची रिठा पाउडर काफी रहेगा इस तरह से आप इसमें एक चम्मच रीठा पाउडर का एड़ कर दीजेगा रीठा पाउडर को एड़ करने के बार अब आपको इसमें एड़ करने होगी घर की चमियोई फ्रेश कार्ड यानि की दही आपको फेंडस इसमें मातर तीन चम्मच दही एड़ करने होंगे दही हमारे बालों के लिए तेजी से पोर्शन का कार्य करती है, बालों की जड़ों को मजबूती देती है, बालों को सिल्की सायन बनाती है और बालों का दो मुहापन, बेजानपन, बालों में उलजने, बालों का एकदम से ना बढ़ना, बाल पतले दिखाये देना, इन सभी स मत्तियां को भी जड़ से खतम करती हैं। इसके बाद मात्र आपको इसमें एक चीज और 新वारा करना होगा। दू चिमश सने आपको 2 पाइप करना सकते हैं। तो आप सोईल का भी यूज़ कर सकते हैं, मात्र दो चमच आपको इसमें आलमंड ओईल एड़ करना होगा, तेल को एड़ करने के बाद अब आपको इन्हें अच्छे से मिक्स करना है, और इसे बनाने के बाद दो मिनट के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देना है, इसके बाद आप इसका यूज़ अपने बालों में कीजिएगा, बालों की जड़ों में 10-15 मिनट की मसाज दीजिए और बा आपके बालों को कितनी मजबूती आई है, बाल कितने स्ट्रोंग हो गए हैं, जड़ से आपके बाल कितनी स्ट्रोंग हो गए हैं, बालों का उल्जना, तूटना, बालों का पतलापन ये भी हमेशा के लिए दूर हो जाएगा, बाल तेजी से इतने तेजी से बढ़ेंगे कि आप कभी सोच भी नहीं पाएंगे तो गाइस अगर आप भी अपने बालों की हेल ग्रोथ को बढ़ाना चाहते हैं बालों की उलजनेद दो मुहपन की समस्या को जड़ से खतम करना चाहते हैं तो इसका जरूर यूज कीजिएगा तो गाइस यह था आज का मेरा वीडियो आज